प्रणाम आप सभी लोगों को, मैं sandhyamohanty Sukanya Care से। और आज का जो वीडियो है उसका जो विषय है वो ये है कि हम महिलाओं को अपनी बात कैसे बताएँ, कैसे उनको समझा पाएँ। जो हमारी टीम काम कर रही है इस टाइम, जो डिजिटल वर्क कर रहे हैं या जो फील्ड में भी हैं, जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं वो ये है कि महिलाओं को समझा नहीं पाते, महिलाओं को हम अपनी बात समझा नहीं पाते, कन्विंस नहीं कर पाते। तो आज का जो विषय है वो यही है कि जो महिलाएँ कुछ करना चाहती हैं या वो कुछ भी बनना चाहती हैं, कुछ भी पाना चाहती हैं, उनकी ज़रूरतें पूरा करना चाहती हैं, तो आप उनको कैसे कन्विंस करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि आप जिससे भी बात कर रहे हैं उनको इस विषय की जानकारी नहीं है, यानी कि आपके पास पूरी जानकारी है प्रोडक्ट की भी और काम कैसे होगा, रोजगार कैसे मिलेगा इसकी भी। तो आप जिसको भी बताएँ उसको शुरू से समझाएँ। सबसे पहले आप प्रोडक्ट का डेमो कर दें। प्रोडक्ट का डेमो देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हमको ये नहीं पता होता है कि हमको जो सामान के बारे में लोगों को बताना है या जिस विषय में बताना है वो है क्या। अगर मैं खुद ही सेटिस्फाई नहीं हूँ सुकन्या केयर के सैनिटरी पैड से, तो मैं किसी और को उस कॉन्फिडेंस के साथ नहीं बोल पाऊंगी। यानी कि मुझे अगर किसी को समझाना है कि आप आइए सुकन्या केयर ज्वाइन कीजिए और यहाँ पे काम कीजिए और आत्मनिर्भर बनिए, अच्छा प्रोडक्ट है, तो सबसे पहले मुझे उसे प्रोडक्ट की जानकारी देनी है। तो सबसे पहले आप प्रोडक्ट के विषय में बताइए, प्रोडक्ट की क्वालिटी के बारे में बताइए, डेमो करके दिखाइए। इसके बाद आप उनको ये समझाइए कि हम जो बिजनेस कर रहे हैं या हम जो काम कर रहे हैं, या आप भी आगे चल के इसको अगर बिजनेस मोड में करती हैं या काम समझ के कर रही हैं, तो आप जिस चीज को कर रही हैं उसको शुरू करने के लिए आपको कोई बहुत बड़ा निवेश नहीं करना, बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं डालना है, बहुत छोटा सा इन्वेस्टमेंट डालना है और वो भी आपको बढ़ के मिलेगा, आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा उसके साथ उसका बेनिफिट एड ऑन रहेगा। इसके बाद जैसे मान लीजिए कोई महिला है, उसने साड़ी खरीदा है या कपड़ा खरीदा है या कोई और सामान खरीदा है या किसी ने घर बनवाया है, तो वो ऐसा नहीं कि उसको तुरंत तुरंत चाहिए, कम से कम उसको छह महीने के बाद दोबारा उस चीज की जरूरत पड़ेगी। लेकिन जो सैनिटरी पैड है उसकी जरूरत उसे हर महीने पड़ेगी और हर घर में दो से तीन यूज करने वाले हैं। यानी कि जो हमारा कस्टमर है, जो हमारा यूजर है, वो हमारे बगल वाले घर से शुरू हो जाता है, वो वहीं से शुरू हो जाता है। यानी कि आप अगर अपने बगल वाले घर में जो महिलाएं हैं उनको सही से समझा पाते हैं, उनको पीरियड पैड की क्वालिटी बता पाते हैं, उनको बाकी डिटेल दे पाते हैं, तो वो भी आपके यूजर बन जाएंगे या आपके साथ ज्वाइन कर लेंगे। सबसे बड़ी खासियत और सबसे बड़ी खूबी जो है इस टाइम सुकन्या केयर में, वो ये है कि आप अपने घरों से रह के इस काम को कर सकते हैं। महिलाएं काम नहीं कर पा रही हैं या महिलाएं उतनी सफल नहीं हैं, या भारत में सिर्फ चार प्रतिशत महिलाएं ही रोजगार करती हैं, काम करती हैं, जबकि जो पुरुष हैं वो ज्यादा संख्या में है, वो हंड्रेड परसेंट करते हैं, लेकिन महिलाएं सिर्फ चार प्रतिशत हैं। उसका बहुत बड़ा वजह ये है कि शादी के बाद उनकी जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं, समय कम हो जाता है उनके पास।
अब वो घर छोड़ के जा नहीं सकती, घर पे कोई काम मिलता नहीं है ऐसा, कोई सिखाने वाला नहीं है, कुछ नया कर नहीं सकते, या फिर वो रेगुलर समय नहीं दे सकते बीच बीच में थोड़ा थोड़ा करके कर सकते हैं तो उनके अकॉर्डिंग कुछ भी डिज़ाइन नहीं है, इसलिए वो कर नहीं पाते। लेकिन सुकन्या केयर में जो प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है, वो उन्हीं महिलाओं को फोकस करके किया गया है, जो अपने घरों पे हैं और घरों से ही काम को करना चाहती हैं। अपना सब कुछ कंप्लीट करने के बाद, अपनी सारी ज़िम्मेदारी पूरी करने के बाद उनके पास जो दो घंटा, तीन घंटा बचता है, उसमें वो काम कर सकती हैं। मैं आप लोगों से तीन सवाल करूँगी और उन तीन सवालों के जवाब यदि हाँ है तो आप सुकन्या केयर ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले, क्या आपको माहवारी आती है? दूसरा सवाल ये है, क्या आप दस महिलाओं को जानती हैं? और तीसरा सवाल ये है कि आपके पास पूरे दिन में काम खत्म करने के बाद क्या दो से तीन घंटा बेकार का समय बचता है? जब आप टीवी देख रहे होते हैं या फिर यूट्यूब और सोशल मीडिया पे स्क्रॉल कर रहे होते हैं, किसी का भी वीडियो देख रहे होते हैं, वो समय जो बचता है क्या आपके पास है? अगर इन तीनों सवालों के जवाब आपके पास हाँ में है कि हाँ मुझे माहवारी आती है या मैं उसको जानती हूँ जिसको माहवारी आती है, तो हाँ है। दूसरा ये है कि आप दस महिलाओं को जानती हैं, बिल्कुल जानते हैं, क्योंकि आपके घर में ही आपके मायका ससुराल मिला के बीस पच्चीस महिलाएँ होंगी तो दस महिलाओं को आप जानती हैं। और पूरे दिन में काम करने के बाद, सुबह काम करने के बाद, शाम काम करने के बाद, बीच में आपके पास तीन चार घंटे का समय मिलता है, हर किसी को मिलता है। तो इन तीनों सवालों का जवाब हाँ है, इसका मतलब आप सुकन्या केयर ज्वाइन कर सकते हैं। इसी कॉन्सेप्ट पे इसको तैयार किया गया है वर्क फ्रॉम होम को। मेजर यही पॉइंट्स थे। अब समझिए करना क्या होता है, आप अगर किसी महिला से मिल रहे हैं और उसको सुकन्या केयर के विषय में बता रहे हैं तो सबसे पहले आप उनकी जरूरतें जान लीजिए अपनी बात रखने के बजाय कि सुकन्या केयर में ये है, सुकन्या केयर में वो है, आप फिक्स सैलरी पे आए, आप तीस हजार की सैलरी पे आइए, आप एएसएपी पे आइए, ये सब ना करते हुए आप सिर्फ और सिर्फ उनसे पूछ लें कि वो कैसा काम चाहती हैं, उनको कैसे काम की आवश्यकता है और क्यों करना चाहती हैं, उनका क्यों क्लियर कर दीजिए कि उनको काम की क्यों जरूरत है। तो अपने परिवार को सपोर्ट करना चाहते हैं, खुद की पहचान बनाना चाहते हैं, अपने सपने पूरा करना चाहते हैं, अपने बच्चों के लिए करना चाहती हूँ, समाज के लिए कुछ करना चाहती हूँ, एक क्यों होगा उसके पास कि क्यों करना चाहती हैं वो। इसके बाद जैसे आपको वो पता चल जाए कि क्यों करना चाहती हैं, फिर आपका अगला सवाल जो होगा वो ये होगा, तो आप कैसे समय निकालेंगी इस काम के लिए? क्या आप पूरे दिन का समय दे सकती हैं? क्या आप बाहर जाके इस काम को कर सकती हैं? क्या आप पार्ट टाइम ज्वाइन करेंगी? आप थोड़ा समय दे सकती हैं। आपके बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं तो दिन में टाइम नहीं मिलेगा उनको, तो मोस्टली वो उनको रात को टाइम मिलेगा, तो वो कैसे करेंगी?
वो बाहर नहीं निकल सकती, यानी कि घर में ही करना है। जल्दी सुबह नहीं कर सकते, हम दोपहर में काम कर सकते हैं, दो घंटे, तीन घंटे का। मतलब उनके अकॉर्डिंग आप समझ जाएँगे कि ये क्या कर सकती हैं, ये पार्ट टाइम ज्वाइन कर रही हैं या ये घर से रह के ही फुल टाइम कर रही हैं। अगर वो घर से रह के पार्ट टाइम कर रही हैं तो कमीशन पे कर सकती हैं, बहुत अच्छी बात है, शुरुआत ऐसी ही होती है। लेकिन अगर वो समय दे सकती हैं और इस काम को करना चाहती हैं तो वो घर से रह के फिक्स सैलरी पे ज्वाइन कर सकती हैं। फिक्स सैलरी पे आने के लिए आप उनको जब भी बताएँगे कि हमारे पास फिक्स सैलरी का भी क्राइटेरिया है, सैलरी पाँच हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार तक है, आप अपने घर से रह के उस काम को करेंगे। तो जो सैलरी का सबसे पहला पॉइंट है, मैं आप सबको बताना चाहूँगी इस बात को कि सुकन्या केयर बाहर से हायरिंग नहीं करता है। हमारी हायरिंग जो होती है फिक्स सैलरी की, वो टीम से ही होती है। यानी कि आप सिस्टम में सबसे पहले तो ज़ीरो की आईडी से ज्वाइन हो जाइए, पंद्रह दिन की ट्रेनिंग ले लीजिए, पंद्रह दिन की ट्रेनिंग के बीच में या उसके बाद आप अपनी आईडी को तीन हज़ार से टॉपअप करा लीजिए, आप तुरंत से एलिजिबल हो जाते हैं कोई भी फिक्स सैलरी का फॉर्मेट आया उसमें जाने के लिए। अब जो सुकन्या के में वैकेंसी आएँगी, आप उसमें अपने आप को एड ऑन कर दीजिए, प्रस्तुत कर दीजिए कि मुझे करना है, मुझे डिजिटल मार्केटिंग हो या मुझे ट्रेनिंग बताया जाएगा, जो भी काम बताया जाएगा मैं उसको करने के लिए तैयार हूँ। अपने घर से फिक्स सैलरी पे करने के लिए मुझे लगता है दो से तीन महीने लगते होंगे आपको सिस्टम को समझने में, जानने में, काम कैसे होता है, काम को शुरू करने में और करने में। उसके बाद आप समझ जाते हैं कि बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है और क्या करना होता है, तब आप आ सकते हैं फिक्स सैलरी पे। तो इस तरीके से वो महिला जो शुरू में दो घंटे तीन घंटे दे सकती थी या दे रही थी, अगले दो तीन महीने के बाद वो पूरा टाइम दे सकती हैं फिक्स सैलरी के लिए। हमारे पास ऐसी महिलाएँ हैं जिनके पास दो साल के बच्चे हैं, तीन साल के बच्चे हैं और वो पच्चीस हजार की फिक्स सैलरी पे काम करती हैं। ऐसी बेटियाँ हैं जो बैचलर हैं, घरों पे रहती हैं, घर से बाहर नहीं निकल सकती हैं, घर से बाहर कहीं नहीं जॉब कर सकती हैं, तो वो सुकन्या के लिए अपना समय देनी है, पच्चीस हजार बीस हजार रुपए कमा रही हैं। कुछ लोग कमीशन पे हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, वो अपने एरिया को कवर कर रहे हैं, जो बाहर निकल सकते हो बाहर कर रहे हैं। मतलब मेरे कहने का ये है कि आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि सामने वाले की साइज क्या है जरूरत की। जैसे मान लीजिए आप किसी शोरूम में गए, किसी शॉप पे गए और आपको अपने लिए जीन्स लेना है या शर्ट लेना है, तो ऐसे नहीं होगा ना कि आप बोलेंगे जीन्स दिखाओ तो वो पूरा जीन्स खोल के रख देंगे, दिखाना शुरू करेंगे। नहीं, आप बोलेंगे जीन्स दिखाओ तो उनका अगला सवाल क्या होगा, आपका साइज क्या है, आपकी रेंज क्या है, कौन सा कलर प्रेफर करेंगे। समझ रहे? ये चीजें आपके अंदर भी आनी चाहिए। आपको भी ऐसे ही सवाल होने चाहिए कि सामने वाले के अंदर जो चल रहा है वो बाहर है। सबसे पहले तो आप क्यों काम को करना चाहती हैं, फिर आप कितना समय देंगे इस काम को करने के लिए, क्या पार्ट टाइम करना चाहती हैं या फुल टाइम करेंगे। जैसा वो बताएँगी, इसको बोलते हैं हिस्ट्री चेक करना, वो जैसा जैसा बताती जाएँगी आप नोट करते जाइए और उसके बाद उनके अकॉर्डिंग प्लान जो है आप उनको डिजाइन करके दे दीजिए।
उनकी पहले सुन लीजिए, ज़रूरत क्या है, कैसे करेंगे, कितना समय देंगे, कब कब इस काम को करेंगे, क्या आप फ़ोन चलाती हैं, क्या वो फेसबुक पे हैं, क्या वो सोशल मीडिया पे हैं, क्या कर सकती हैं। फिर एक ही सेक्टर हो गया, सेगमेंट हो गया। दूसरा हमारे पास क्या शुरू होता है, आपने सुकन्या केयर ज्वाइन किया है, अब आप कंफ्यूज हैं कि मुझे क्या करना है, कैसे करूं, तो उस टाइम आप सबसे पहले सर्च कीजिए सुकन्या केयर में क्या है। देखिए, हमें जो, जैसे मैं जहां तक समझती हूं वहां तक मैं अगर बताऊं तो जो महिला आपसे फोन पे पूछ रही है कि क्या काम है, मुझे भी करना है, मुझे सुकन्या केयर की जानकारी चाहिए, इसका मतलब है कि वो कुछ करना चाहती हैं, वो सुकन्या केयर ज्वाइन करना चाहती हैं, लेकिन जो उनके सवाल है उसका सही जवाब नहीं पा पा रही हैं। तो हमारा जो काम है वो ये है कि हम उनको उनके सवालों के जवाब दें। दो तीन चीज़ें होती हैं। एक तो होता है कि लोगों को फेसबुक के थ्रू जो आते हैं या सोशल मीडिया के थ्रू आते हैं, उस पर बहुत ढेर सारे फ्रॉड होते हैं, तो वो ट्रस्ट नहीं कर पाते, वो गलत नहीं है, वो ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, कोई बात नहीं है। आपके पास क्या है ऐसा जिससे वो ट्रस्ट करें, वो दिखाइए। सबसे पहले वेबसाइट बताइए, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स आप क्लियर कीजिए, उनको बताइए कि वो वेबसाइट पे जाएं, लीगलिटीज़ में जाके पूरे डॉक्यूमेंट्स चेक कर लें, वेबसाइट पे नंबर मिला है वहाँ पहुँच के कॉल कर लें उस नंबर पे, उस नंबर पे कॉल करके कंपनी की डिटेल ले लें, सारी डिटेल्स चेक कर लें पहले। वेबसाइट पे इस टाइम सब कुछ अपलोड हो गया है, जैसे जो भी अचीवमेंट्स हैं फोर व्हीलर के, स्कूटियों के, वो भी हैं, जो आप लोगों ने काम किया है, काम करते वो भी हैं, परमिशन लेटर्स भी हैं कि हम कहाँ कहाँ काम कर रहे हैं, हर चीज़ है। देखिए, जो जैसे हम लोग जब विधायक, ब्लॉक प्रमुख या बड़े बड़े अधिकारियों के पास जाते हैं तो ये जो सवाल है फ्रॉड वाला उनके पास नहीं होता है। उनके पास होता है कि क्या है इसमें, अगर उनको समझ में आए। जैसे मैं आप लोगों को बताते हुए मुझे बहुत खुशी हुई कि कल अनुप्रिया पटेल जी का मिर्जापुर में परमिशन हुआ है, वो परमिशन मोस्टली ग्रुप में पड़ा हुआ है। तो जो बड़े लोग होते हैं वो देखते हैं कि आप कर क्या रहे हैं, इससे लोगों को क्या फायदा है, लोगों को फायदा है कि नहीं है। आपका काम ऐसा तो नहीं कि सिर्फ आपके हित में है, जनहित में अगर है तो वो परमिशंस मिलते हैं। और ऐसे ही करके हम लोगों ने पाँच हज़ार से ज़्यादा परमिशन लिए हैं। वो फाइल भी आप लोगों को यूट्यूब पे शेयर की जाएगी, आप लोग उसको भी देखेंगे कि बहुत ढेर सारे परमिशंस हैं, स्कूल कॉलेजेस के हैं, विधायक के हैं, मंत्री के हैं, ब्लॉक प्रमुख के हैं, ग्राम प्रधान के हैं, डीएम साहब के हैं, जीएम साहब, बहुत ढेर सारे परमिशंस लिए गए हैं। अब क्या होता है कि आपने अगर उनको ये सारी चीज़ें बतानी शुरू कर दी, उनको सिर्फ बताना नहीं है, उनको आपको उनको देना भी है। वो फाइल्स उनको फॉरवर्ड कीजिए, वो पीडीएफ उनको भेजिए और बोलिए कि चेक करें एक बार, पहले समझ लें। अगर वो समझ बूझ के तब आई हैं तो बढ़िया काम करेंगी और कहीं डाइवर्ट नहीं होंगी। लेकिन अगर वो सिर्फ आ गई हैं, समझा बूझा नहीं है, तो फिर थोड़ी सी दिक्कत है कि आपसे बार बार वो सवाल पूछेंगी, बार बार जब उनको कोई कुछ बोलेगा या कहीं से कुछ सुनेंगी तो आपको फोन लगाएंगी और बोलेंगी मैंने ऐसा सुना कि ऐसा होता है, मैंने ऐसा सुना कि ऐसा होता है।
लेकिन अगर आपने उनको लीगलिटीज में ले जाके डॉक्यूमेंट्स क्लियर कर दिए, जो डायरेक्टर्स हैं वो क्लियर कर दिए, सिस्टम में कहाँ से क्या होगा उनको, वो सारी चीज़ें आपने क्लियर कर दी तो अगर कोई सवाल आएगा तो वो खुद ही हैंडल कर लेंगे, फिर आपको ढूंढेंगे नहीं। तो सबसे पहले मैं जहाँ तक जानती हूँ कि किसी को कन्विंस करने के लिए आपका सिस्टम के साथ कन्विंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप सिस्टम में सब कुछ जानते हैं, आपको सब कुछ पता है, आपको पता है कि डायरेक्टर कौन कौन है, कितने लोग हैं, आपको पता है कि पिन पे आउट क्या है, आपको पता है कि सैलरी कहाँ से जाती है, आपको पता है कि किट कहाँ से रिलीज़ होता है, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो कहाँ बात किया जाता है, ट्रेनिंग कैसे ली जाती है, कितनी जूम ऐप की ट्रेनिंग कंपनी शेड्यूल करता है, ज्वाइनिंग के बाद का क्या प्रोसेस है। अगर आपको ये सब क्लियर है तो आप किसी को भी ज्वाइन करा सकते हैं, क्योंकि जब आप क्लियर रहेंगे, आप सही सही बताएँगे तो सामने वाला तो आया ही है जानने के लिए, वो महिला आई ही है इस बात के लिए कि मुझे भी करना है। इतना उन्होंने फेसबुक पे आपको देखा, इतना इंस्टाग्राम पे देखा कि अब उनको अंदर से लगी कि मुझे भी करना है, मुझे भी करना है, मुझे भी कार चाहिए, मुझे भी फिक्स सैलरी सैलरी चाहिए, मुझे भी अपना पहचान बनाना है, मुझे भी आत्मसम्मान चाहिए। तो वो पता लगाने के लिए आए नहीं है, वो काम करने के लिए आए, लेकिन पूछेंगे तो जरूर। तो आपका जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्या क्या सिस्टम में है। तो सबसे पहले तो आप खुद, आप लोग खुद हैंडबिल बिल्कुल बिल्कुल समझ लीजिए क्या है। हैंडबिल में 99% चीजें हैं, बहुत ढेर सारी बातें हैं जो प्रोडक्ट से जुड़ी हुई हैं और बाकी चीजों से जुड़ी हुई हैं। इसके बाद आप खुद डॉक्यूमेंट्स में जाके पूरे डॉक्यूमेंट्स चेक कर लें, आप उसका पीडीएफ बना लें या फिर आप उसका स्क्रीनशॉट करके अपने पास फाइल तैयार कर लें। आप लोगों को सबसे पहले फाइल तैयार करनी चाहिए। सबसे पहले फाइल तैयार कीजिए, फिर उसके वीडियोस बना लीजिए और जो भी माँगता है उसको दे दीजिए ताकि वो चेक कर सके। ये पहला प्रोसेस है कन्विंस करने का। इसके बाद आपका जो अचीवमेंट है, लोग उससे भी बहुत कन्विंस होते हैं। आपको जैसे मैं जहाँ तक समझ पाती हूँ कि लोग पूछते हैं आपको क्या मिला है, आप कितने दिन से काम कर रहे हैं, आपकी कितनी सैलरी है, ये सारी चीजें लोग आपसे पूछेंगे। अगर आपके पास उसका जवाब है तो तो अच्छी बात है, और अगर जवाब नहीं है तो वो वहाँ से हट जाएँगे। तो आपके पास इसका जवाब होना चाहिए कि आप कितने समय से काम कर रहे हैं, आपने क्या किया है और आपको क्या मिला है। सबने सुकन्या केयर को अपने अपने हिसाब से ज्वाइन किया है। कोई फुल टाइम करता है, कोई पार्ट टाइम करता है, कोई सिर्फ सेल्स करता है, कोई ट्रेनिंग कराता है, कोई डिजिटल मार्केटिंग कर रहा है, कोई बैकएंड में काम कर रहा है, कोई एएसएपी कर रहा है, कोई कार लेके गया अपने एरिया में काम कर रहा है। हर किसी का अलग अलग अचीवमेंट है, हर किसी का अलग अलग है अचीवमेंट। ये आप क्लियर कर लीजिए। और फिर आप लोग, आप जो भी जिसको भी कन्विंस करना चाहते हैं उसको वर्बली कन्विंस मत कीजिए, मतलब बातों से कन्विंस नहीं कीजिए, आप फैक्ट से कन्विंस कीजिए, यानी कि आप डेटा पे बात कीजिए।
आपके कंपनी में जितने भी डायरेक्टर्स हैं, कितने लोग फिक्स सैलरी पे हैं, कितने लोग कितनी कितनी सैलरी उठाते हैं, क्या उनका अचीवमेंट है, उनको फोर व्हीलर मिला है, किसी को स्कूटी मिला है, वो फॉर्मेट आपके पास होना चाहिए। फिर आप इसको कन्विंस कर पाएँगे। अब अगर किसी ने आपको बोला कि आपने तो खुद ही ज्वाइन किया, आपको तो खुद अभी तक कुछ नहीं मिला, आप मुझे क्या बताएँगी? बताइए मैं कैसे ज्वाइन करूँ आपके कहने से? आप तो छह महीने से कर रही हैं, आपको सैलरी नहीं मिली। तो आप उस टाइम घबरा जाते हैं, आपको लगता है अरे बाप रे अब क्या बोलूँ? तो आप उनकी हाँ में हाँ मिलाने लगते हैं हाँ आप तो सही बोल रही, मैंने तो इतने समय से किया, बहुत मेहनत किया, नहीं मिला। क्या ये बात सच्ची है? क्या ये बात सच्ची है कि आपने बहुत मेहनत किया, आपने बहुत काम किया है, आपने बहुत अच्छे से किया और आपको कुछ नहीं मिला? ऐसा नहीं है, क्योंकि जो काम कर रहा है, जिसने मेहनत की है, जो अच्छे से कर रही हैं, वो सब लोग अच्छी पोजीशंस पे हैं, क्योंकि किसी में कोई फर्क नहीं है। ये सब महिलाएँ हैं और ये प्लेटफॉर्म सबके लिए एक बराबर है। प्लेटफॉर्म किसी के लिए अलग नहीं है। जो मेरे लिए है वही आपके लिए। प्रोडक्ट सेम है, प्लान सेम है, जो कमीशन स्ट्रक्चर है, लेवल इनकम है, वो सब कुछ सेम है। जो पैटर्न है, जो फॉर्मेट है, वो भी सेम है। आपके लिए भी बैनर है, मेरे लिए भी बैनर है, तो सब कुछ सेम है। मैं यहाँ पे हूँ, आप वहाँ पे हैं, इसमें हमारा सबसे बड़ा योगदान है। तो अगर किसी ने ये सवाल पूछा कि आप तो नहीं कहीं पहुँच पाए या नहीं कर पाए, आपको क्या मिला, तो आप बताइए कि मैंने ज्वाइन जरूर किया था सुकन्या केयर को और किया है, लेकिन मैं उतना समय नहीं दे पाई जितना मुझे देना चाहिए था। मैं उस लगन से नहीं काम कर पाई हूँ जिससे करना चाहिए था, इस वजह से जो मेरी परफॉर्मेंस है वो कम है। हाँ, लेकिन अब मैं करूंगी आपके साथ मिलके, आप भी आगे बढ़ेंगे और मैं भी आपके साथ आगे बढ़ूंगी। आप जैसे लोगों की तलाश थी, आप जैसे लोग मुझे मिले नहीं, आप मिली हैं तो ये सफर आसान हो जाएगा। आप उनको समझाइए कि वो आपके इस जर्नी में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। आपको उनको समझाना पड़ेगा इस बात को। इसके बाद अब दो चीजें हो गई, आपने अपना अचीवमेंट बता दिया, कंपनी का अचीवमेंट बता दिया, उसके पहले आपने प्रोडक्ट बताया था, उसके पहले आपको वो डिटेल आपने की थी, अब ये वाला हो गया। तीसरा सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप किसी को लेके आते हैं सिस्टम में, तो उनको आप जैसे मान लीजिए आपको कोई मिल, आप खुद नए हैं, अभी आप नए नए आए हैं, आपको एक महीना हुआ है या पंद्रह दिन हुआ है या पांच दिन हुआ है, आपको भी बहुत कुछ नहीं आता है, और आपने अपनी, अपने स्टोरी पे या अपने स्टेटस पे वैकेंसी लगा दी है, तो जो देखेगा वो उसको तो ये नहीं पता कि आपको आता नहीं है या आपने अभी ज्वाइन किया, तो वो तो आपके पास आएंगे ही कि आपने ये वैकेंसी लगाई थी, क्या है, मुझे सुकन्या केयर ज्वाइन करना है, बताइए। <clears throat> तो आधी अधूरी जानकारी मत दीजिए, ना घबराइए और ना परेशान होइए। उनको बहुत अच्छे से समझाइए कि देखिए आपको मैं एक लिंक शेयर करूँगी और आप उस ट्रेनिंग में आना शुरू कीजिए जो शाम को पाँच बजे शुरू होती है। कंपनी ने फ्रेशर्स के लिए लगा रखा है इसको। आप वहाँ पे जितने भी आपके मन में सवाल हैं वो सब पूछ सकती हैं। सारे सवाल पूछ लीजिए, उन सवालों के जवाब मिल जाए तो फिर आप ज्वाइन करिएगा। दूसरा ये है कि मैं आपको कुछ वीडियोस भेज रही हूँ, मैं आपको कुछ डिटेल्स भेज रही हूँ, उनको पहले देखिए, समझिए। एक यूट्यूब चैनल भेज रही हूँ, उसको भी देखिए, समझिए कि क्या है ये। उसके बाद आप मुझसे पूछिएगा कि आपको इसमें क्या जानकारी चाहिए। ऐसे तो मैं कितना आपको समझाऊं, क्या ही करूँ कि कितना समझा दूँ। लेकिन अगर आपने वीडियो देख लिया, आप डॉक्यूमेंट्स चेक कर लिया है आपने, आप पाँच बजे की ट्रेनिंग में आ रही हैं और आपके फिर भी डाउट्स हैं तो वो सब वहीं से क्लियर हो जाएँगे। उसके बाद भी अगर कुछ समझना होगा तो आपको नौ बजे वाली ट्रेनिंग ज्वाइन कराई जाएगी और सीखने के लिए आपको दो बजे वाली ट्रेनिंग ज्वाइन कराई जाएगी। मतलब आप उनको पैटर्न क्लियर कर दीजिए कि आपको ट्रेनिंग लेना ही लेना है। ट्रेनिंग मैंडेटरी है। बार बार, हर बार, कई बार यही बात बोली जा रही है कि ट्रेनिंग बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रेनिंग से ही जो कुछ होगा हो पाएगा। तो जिन लोगों को भी आपको ज्वाइन कराना है उनको क्लियर कीजिए। आप ऐसे मत करिए कि आप अगर किसी को ज्वाइन करा रही हैं तो अरे भाई प्लीज़ कर लीजिए, बहुत अच्छी संस्था, आइए प्लीज़ कर लीजिए, बहुत अच्छी संस्था है, मेरी तो ये बीमारी ठीक हो गई, मेरी तो वो बीमारी ठीक हो गई। इससे नहीं होगा, इससे नहीं होगा। आपको जिसको ज्वाइन कराना है उनको आपको डिटेल्स देनी पड़ेगी, आपको बताना पड़ेगा, आपको समझाना पड़ेगा और उनको आपको कहना पड़ेगा कि लग तो कुछ नहीं रहा है, पंद्रह दिन की ट्रेनिंग फ्री तो है, तो आके ज्वाइन कीजिए। समझ आएगा तो कीजिएगा, नहीं समझ आएगा तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। हाँ, लेकिन इतना प्रॉमिस आपसे मैं ज़रूर करूँगी कि अगर आपने ट्रेनिंग ज्वाइन किया और पंद्रह दिन सीखा समझा तो आप एक महिला हैं, फिर भी आपको आपके विषय में, आपके शरीर में क्या है, आपकी माहवारी क्या है, बहुत ढेर सारी चीज़ें आपको आज तक नहीं पता थी जो इस ट्रेनिंग में आपको पता चल जाएँगी। जबकि आपका लगना कुछ नहीं है, ना आपको कहीं जाना है, ना आपको कुछ खर्च करना है। पहले आपको सिर्फ समझना है, देखना है, सुनना है, जानना है, परखना है। इस ट्रेनिंग का जो मेन मकसद है, मैं आप लोगों को थोड़ा क्लियर कर दूं, ये सिर्फ और सिर्फ अवेयरनेस है, जागरूकता है। काम आपका पंद्रह दिन के बाद शुरू होता है, लेकिन उसके पहले जो पंद्रह दिन ट्रेनिंग चलती है वो ट्रेनिंग सिर्फ और सिर्फ जागरूकता है कि आप जान लीजिए कि माहवारी क्या है, आपकी माहवारी स्वस्थ और सुरक्षित कैसे हो सकती है, सैनिटरी पैड यूज़ करना ज़रूरी क्यों है और कौन सा सैनिटरी पैड यूज़ करना है, इसका फ़र्क आपको पता चल जाता है। <clears throat> आप बहुत कुछ जान सकते हैं ट्रेनिंग के माध्यम से कि प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है, या मुझे जो ज़रूरत है, मुझे जिस चीज़ की ज़रूरत है, या जो मुझे कंफर्टेबल लेवल चाहिए वो मुझे इस प्रोडक्ट से मिलेगा कि नहीं मिलेगा। या मैं एक महिला हूँ तो सबसे पहले मुझे पता होना चाहिए कि महिलाओं में जो माहवारी आती है वो किस एज से किस एज तक चलती है, कितनी क्वांटिटी में आता है, एक दिन में कितना पीरियड डिस्चार्ज होता है ब्लड, जो आपका पेन है वो क्या है, उससे और क्या क्या परेशानियां हो सकती हैं, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलती है। तो आप काम करने के लिए ज्वाइन करें या ना करें, जागरूक होने के लिए, जानकार होने के लिए माहवारी ज़रूर ज्वाइन करें आप। जब आप उनको फ्री करेंगे, अगर कोई आया और आप उनको बोल रहे हैं कि ठीक है आप आप तीन हज़ार से ज्वाइनिंग है, पहले आप एक हज़ार से ज्वाइन कीजिए फिर ट्रेनिंग कराया जाएगा, कभी नहीं होगा ऐसा, होगा ही नहीं। देखिए महिलाओं के पास पैसे नहीं हैं, ऐसा लगता है हम लोगों को, ऐसा लगता है कि जो महिलाएं हाउस वाइफ है उनके पास पैसे नहीं है। ये सच नहीं है, उनके पास पैसे हैं लेकिन उनके कमाए हुए पैसे नहीं है और रेगुलर आने वाले पैसे नहीं हैं, इसलिए वो उसको बहुत सेफली खर्च करती हैं, बहुत सोच समझ के। अगर उन्होंने अपने घर में अपने पति से पैसे रखे हैं छिपा के, या मायके से मिला उसको छिपा के रखा है बचा के, तो आपको ऐसे ही तो नहीं दे देंगी, ऐसे ही निकाल के नहीं देंगे, अच्छा चलो मैंने इतना सबसे छिपा छुपा के रखा है, आपने बोला तो लीजिए ले लीजिए ना। जब तक उनको क्लियर नहीं होगा कि ये पैसा उनकी ग्रोथ में लग रहा है, क्या इस पैसे को अलमारी से अलमारी में रखने से तो इसका कुछ ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो अगर क्या मैंने इसको वहां लगाया तो उससे मुझे कुछ मिलेगा, अगर ये समझ में आएगा तो वो लगा देंगे। वो समझाना आपका काम है, और वो समझाएंगे आप कैसे, रोजगार के माध्यम से। देखिए सिंपल समझिए, जो पैसा है वो तब तक उस किसी काम का नहीं है जब तक वो अलमीरा में पड़ा है। वो तीन हजार अगर लग गया तो उनको प्रोडक्ट मिल गया, उनको आईडी कार्ड मिल गया, उनको एक मौका मिल गया काम करने का, एक रोजगार का माध्यम मिल गया सिर्फ तीन हजार लगा के, तो वो महिला जरूर इस चीज को करेंगी। तो ये आप लोगों की जिम्मेदारी रहेगी, ये आप लोगों का पैटर्न रहेगा कि आप लोग कैसे इसको करेंगे। मैं जहां तक जानती हूँ, जो सिखाने की कोशिश कर रही हूँ, बहुत आसान है कि सबसे पहले महिलाओं को रिलैक्स कीजिए कि भाई आप एक रुपया मत लगाइएगा, आप अपना समय लगा दीजिए। और यकीन मानिए पैसा उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना महत्वपूर्ण समय है। अगर किसी चीज को बचाना है लाइफ में तो पैसे को नहीं, समय को। ये वो लोग समझ सकते हैं जो लोग काम कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए पैसा बहुत बड़ी चीज है और समय उनके पास बिल्कुल नहीं है और उस समय से कुछ आता भी नहीं है। तो इसलिए आप लोग जब बात करिए, जब समझाइए तो उनको रिलैक्स कीजिए कि मैडम, प्रभु जी, भगवान जी, देवी जी, आपको कुछ लगाना नहीं है, सिर्फ समय लगाना है।
आप कमा के इसको कर लीजिएगा टॉप अप। आप कमाइएगा, जब यहाँ से पैसा उठाएगा तो अपना पेमेंट में कटवा दीजिएगा, लेकिन आप शुरू कर लीजिए, क्योंकि अगर सिर्फ सोच सोच में रह गए तो हो ही नहीं पाएगा। पहला स्टेप तो रखना पड़ेगा ना। मतलब हम फाइनल सोच रहे हैं कि हमको फर्स्ट डिवीजन आना है, फर्स्ट डिवीजन आना है, इतना पैसा लग रहा है, एडमिशन ही नहीं करा रहे हैं। जब आप एडमिशन नहीं कराएंगे तो फर्स्ट सेकंड थर्ड या कुछ भी नहीं आएंगे। सबसे पहले तो जरूरी है कि एडमिशन कराइए। एडमिशन आपने करा लिया तो जिम्मेदारी टीचर की भी है, जिम्मेदारी माँ बाप की भी है, जिम्मेदारी उस बच्चे की भी है। सब मिलके करेंगे तो कहीं ना कहीं पहुंच जाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले सुकन्या केयर ज्वाइन कीजिए, भले ही जीरो से कीजिए, लेकिन ज्वाइन तो कीजिए। क्योंकि देखिए, अगर आपको जानकारी सुकन्या केयर की चाहिए तो वो उसके बाहर नहीं मिलेगी, वो जब भी मिलेगी संस्था में आने के बाद ही मिलेगी। इसीलिए जीरो वाली आईडी का कॉन्सेप्ट है कि आपको सुकन्या केयर की जानकारी चाहिए, आप आई हैं पूछने के लिए, फोन किया आपने कि मैं अभी करना चाहती हूँ, क्या है सुकन्या केयर बताइए। अगर आपका ये सवाल है तो ये बाहर नहीं मिलेगा, ये यही मिलेगा और वो पंद्रह दिन के टाइम पीरियड में मिलेगा। तो आप सबसे पहले सुकन्या केयर ज्वाइन कीजिए, भले ही जीरो से कीजिए। अब ज्वाइन करने के बाद आप वहां सीखिए, समझिए, करना शुरू कीजिए। एक दिन में नहीं होगा, लेकिन एक दिन जरूर होगा, आप सफल हो जाएंगे अगर आप निरंतर सतत प्रयास करते रहें, निरंतर चलते रहें, सीखते रहें, समझते रहें, तो जीतते भी रहेंगे। सीखना, इंप्लीमेंट करना, जीतना, फिर सीखना, इंप्लीमेंट करना, जीतना, ये पूरा एक सर्कल है, ऐसे ही करके चलती है। तो जितनी भी लोग आपके पास आते हैं फेसबुक के थ्रू, उनको पहले रिलैक्स कीजिए और सबसे पहले उनको डिटेल्स भेजिए, उनको यूट्यूब चैनल भेज दीजिए। इसके बाद देखिए, वो यूट्यूब चैनल पे 6000 के आसपास वीडियो पड़े हैं, जिसमें मैक्सिमम फीडबैक के वीडियोस हैं तो और कंटेंट के वीडियो, तो वो बहुत कुछ सीख जाएंगे, बहुत कुछ जान जाएंगे। बहुत ढेर सारी बीमारियों पे वीडियोस बनाए गए हैं, तो वो बहुत ढेर सारी प्रॉब्लम जो माहवारी के बाद या माहवारी के पहले आती हैं, या वो महिलाओं की जुड़ी हुई समस्याओं से, महिलाओं को जो परेशानी होती है उससे जुड़ा हुआ है, तो वो बहुत कुछ उसमें जान जाएंगे। धीरे धीरे करके इंटरेस्ट आ जाएगा और काम करना शुरू करेंगे। लेकिन ना आपने उनको चैनल दिया है, ना आपने, आपने उनकी आईडी लगाई है, ना आपने उनको कुछ क्लियर किया, ना डॉक्यूमेंट दिया है, बस आप ठीक है आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे, करिएगा। हम लोगों के पास जो कॉल्स आती हैं, कभी कभी तो ऐसी कॉल्स आती हैं कि मतलब समझ ही नहीं आता कि आप लोग क्या करते हैं। बार बार कहा जाता है जिसको भी ज्वाइन कराइए वेबसाइट दे दीजिए कि जाइए आप चेक कर लीजिए, जिसको भी ज्वाइन कराइए उसको यूट्यूब चैनल दे दीजिए, उसमें से दो तीन वीडियोस निकाल के दे दीजिए, इंट्रोडक्शन का दे दीजिए, ट्रेनिंग का दे दीजिए। अब उनको एक काम दे दिए कि भैया इसको समझिए, सीखिए, करिए। तुरंत से आप सब कुछ मत बताइए कि फोन पे ही पूरी जानकारी दे दूं। फोन पे ही अगर किसी ने मुझे फोन करके पूछा सुकन्या केयर क्या है बताइए, मुझे भी जुड़ना है, अब मैं एकदम परेशान हो गई, जितनी जानकारी है सब सुकन्या केयर की जानकारी उनको दे दूं, ऐसा मत कीजिएगा।
ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। एक दिन में एक कॉल पे सब कुछ मत समझाइएगा। अगर ऐसा होता तो पंद्रह दिन की ट्रेनिंग का शेड्यूल नहीं होता, सिर्फ़ एक दिन का होता कि एक ही दिन में सब कुछ समझा लिया जाएगा। लेकिन ये पंद्रह दिन बना है। धीरे धीरे समझ में आएगा, टॉपिक वाइज समझ में आएगा। तो आप उनको बोल दीजिए कि देखिए प्रभु जी, सुकन्या केयर में बहुत कुछ है करने को, आपको क्या चाहिए वो बताइए। और उससे भी आसान मैं आपको एक तरीका बताऊँ कि आप यूट्यूब चैनल ले लीजिए, मैं आपको कुछ वीडियोस भेज दे रही हूँ, आप इसको देखिए, वेबसाइट ले लीजिए, जाके डॉक्यूमेंट्स चेक कर लीजिए, देख के वो वीडियोस आप मुझे सवाल पूछेगा कि आपको ये क्या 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 चीज़ है जो समझ में नहीं आया है, तो मैं आपको वहां समझा दूंगी। और ऐसे ही करके समझेंगे। और ये पंद्रह दिन का सफर है, घबराइए नहीं, आज ही सब कुछ नहीं पता चलेगा, लेकिन आपके लिए आपके लायक बहुत कुछ है, लेकिन वो पंद्रह दिन में क्लियर होगा। तो अगर करियर बनाने आए हैं, पहचान बनाने आए हैं, पैसा कमाने आए हैं, सपने पूरे करने आए हैं, तो इतनी जल्दी में नहीं होगा। पंद्रह दिन का समय तो देना पड़ेगा आपको। सिर्फ आप समय की बात करें, आप पैसे की बात ना करें। वो पूछती भी है, इसमें कुछ लगता है क्या, कुछ पैसे जमा करने पड़ते हैं रजिस्ट्रेशन के, तो बोलिए हाँ लगता है, बिल्कुल सही है आप, बिल्कुल लगता है। लेकिन कब कब लगता है? जब आपको लगता है कि देना चाहिए तब लगता है। जब तक आपको नहीं लगता है कि मुझे अभी कोई, मुझे ये काम को करना है कि मुझे प्रोडक्ट चाहिए या मुझे, जब तक आपको ये फील नहीं होता तब तक आप एक रुपए किसी को मत दीजिए। लेकिन जिस दिन आपको एहसास हुआ कि मुझे संस्था में काम करना है या मुझे ये प्रोडक्ट चाहिए, उस दिन लगेगा। उस दिन आप बात कीजिए अपने सीनियर से, उनको पेमेंट कराइए और आगे काम शुरू कीजिए। बहुत आसान है और बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। लेकिन बस वही बात है कि हम समझा नहीं पा रहे हैं क्योंकि हम खुद ही समझ नहीं पा रहे हैं, हम खुद ही कन्विंस नहीं है तो हम कन्विंस कर भी नहीं पा रहे हैं। तो सबसे पहले तो जितने लोग सुकन्या केयर में हैं जो दूसरों को रोजगार देते हैं या उनको सुकन्या केयर की जानकारी देते हैं, आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए और ऐसे कई वीडियोस डाले जा रहे हैं उनको भी देखिए और टीम को भी दिखाइए, ताकि उनको क्लियर रहे कि क्या क्या है। और आप सबसे पहले तैयार हो जाइए, आप जानकारी पूरी रखिए, चाहे वो रिक्रूटमेंट को लेके हो, चाहे आईडी टॉपअप को लेके हो, सेल्स को लेके हो, सैलरी को लेके हो, कंपनी की डिटेल को लेके हो या ट्रेनिंग को लेके हो, जितना भी ये डिटेल है ये आपके पास होना चाहिए। जब आप जानकार और जागरूक रहेंगे तो आप किसी को भी जानकार और जागरूक बना सकते हैं। लेकिन अगर आप ही जानकार और जागरूक नहीं रहेंगे फिर बहुत ढेर सारे लोग भी आएंगे तो आप उनके साथ कुछ नहीं कर पाएंगे, कुछ भी ग्रो नहीं कर पाएंगे। जो महिलाएं फेसबुक से आती हैं, मैंने जितना देखा है वो सीखना चाहती हैं, जानना चाहती हैं क्या है। इसका एक बहुत बड़ा वजह ये है कि महिलाएं अब चुप नहीं रहती, अब वो बात बात पे हाथ नहीं फैलाना चाहती।
अब वो अपनी सब, अपनी छोटी मोटी बड़ी ज़रूरतों के लिए मांगना नहीं चाहती हैं। अब वो आत्मनिर्भर होना चाहती हैं। अब वो खुद रोज़गार करना चाहती हैं, वो खुद खर्च करना चाहती हैं और अपने साथ साथ अपने परिवार का भी भरण पोषण करना चाहती हैं, अपनी एक पहचान चाहती हैं। इसलिए महिलाएँ बहुत ढेर सारे सोशल मीडिया ऐप पे बहुत एक्टिव रहती हैं। वर्क फ्रॉम होम का कॉन्सेप्ट उन्हीं लोगों के लिए बना है। तो मैं अगर समझा पाऊँ और आप लोग अगर समझ पाएँ तो सबसे बड़ी बात यह है कि मान लीजिए एक डॉक्टर हैं, उनके पास डिग्री भी है, उनके पास दवा भी है, उनके पास एक्सपीरियंस भी है, नॉलेज भी है, सब कुछ है। मरीज़ सामने है, मरीज़ है, परेशान है, उसको कुछ नहीं पता कहाँ जाना है। तो अगर मरीज़ भी है, डॉक्टर भी, और फिर भी मरीज़ इलाज नहीं करा रहा है, मरीज़ नहीं आ रहा है, तो गलती मरीज़ की ही है कि डॉक्टर की भी है? मुझे लगता है डॉक्टर की है, क्योंकि जो मरीज़ है उसको तो सब कुछ नहीं पता, लेकिन डॉक्टर को तो सब कुछ पता है। तो डॉक्टर अगर क्लियर करे तो मरीज़ तो ज़रूर, क्योंकि वो तो परेशान ही है, बीमार ही है, तो उसको तो राहत चाहिए ही चाहिए। तो अगर आप राहत दे सकते हैं तो आपसे क्यों नहीं वो राहत लेंगे? यानी कि उनको रोज़गार चाहिए, उनको पैसा चाहिए, वो काम करना चाहती हैं, पहचान चाहिए, सब कुछ चाहिए। आपके पास प्रोडक्ट है, आपके पास प्लान है, आपके पास ऑप्शन है, सैलरी है, सब कुछ है, फिर भी वो आपके साथ नहीं जुड़ पा रही हैं आने के बाद। इसका मतलब क्या है कि आप बता ही नहीं पा रही हैं कि क्या क्या है और उनके लायक क्या है। जब तक आप उनके सवालों के जवाब नहीं दे पाएँगी तब तक वो आपके साथ नहीं जुड़ेंगी। तो सबसे पहले तो आप सब कुछ जानिए और फिर जो आ रहा है उसको सब कुछ बताइए और सिखाइए। धैर्य के साथ कन्विंस करना या फिर उनको उनकी सहमति पाना, ये बहुत अलग अलग चीज़ें हैं। आप किसी को कन्विंस करेंगे तो आपको बहुत तर्क रखने पड़ेंगे, बहुत ढेर सारी चीज़ें रखनी पड़ेंगी, बहुत कुछ बताना पड़ेगा, फिर वो कन्विंस होंगे कि नहीं होंगे वो बात की बात है। लेकिन अगर आप उनकी सहमति चाहते हैं तो सबसे पहले वो क्या करना चाहती हैं, क्यों करना चाहती हैं, कितना समय देंगी, कैसे इस काम को करेंगे, क्या वो अपने घर में 10 से 12 महिलाओं को जानती हैं, क्या उनके पास 2-3 घंटे का समय है, क्या उनको अभी माहवारी आती है, नहीं आती तो क्या वो उन महिलाओं को जानती हैं जिनको माहवारी आती है। अगर ये सवाल आप अपने कस्टमर से या अपने जो एम्प्लॉयज़ आप हायर करना चाहते हैं उनसे पूछें और उनका जवाब हो हाँ, तो समझ लीजिए वो राइट चॉइस हैं, वो बिल्कुल सही कैंडिडेट्स हैं, आप उनको ज्वाइन कराइए, क्योंकि उन्होंने खुद से कहा कि उनके पास 3-4 घंटे का समय है। यानी कि अगर कोई 3-4 घंटे का समय दे और ट्रेनिंग ले तो ट्रेंड हो जाएगा। दूसरा, उन्होंने बोला कि उनको वो 10 लोगों को जानती हैं, यानी कि उनका पहला लेवल पूरा हो जाएगा, मतलब कि 450 रुपये तो वो कमा ही सकती हैं घर बैठे। तीसरा क्या है कि उनको माहवारी आती है, यानी कि वो खुद भी यूज़ करके बेनिफिटेड हो सकती हैं। अब अगर वो खुद सुकन्या केयर का सैनिटरी पैड यूज करती हैं और फिर अपने लोगों को बताती हैं तो उनका कॉन्फिडेंस बोलेगा और लोग सुनेंगे। समझ पा रहे हैं आप लोग?
तो ऐसे करके करना है, ये तरीका है इस काम को करने का। बहुत आसान पैटर्न है, बहुत ही आसान है और रिक्रूटमेंट ही मेन है। कन्विंस करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर कन्विंस को आप कन्विंस समझ के करेंगे तो नहीं कर पाएँगे। कन्विंस को आप ये समझ के करेंगे कि मुझे इनको जागरूक करना है, चाहे वो फ़ील्ड रोज़गार की हो, चाहे वो माहवारी के विषय में हो, आत्मसम्मान के, के साथ जीवन जीने के विषय में हो, जो भी हो, मुझे इनको समझाना है। कन्विंस नहीं करना है, अपनी बात बतानी है, उनको एग्री करना है। इसके लिए आपको उनको समझना पड़ेगा, उनकी जरूरतों को समझना पड़ेगा, उनसे सवाल आपको पूछना पड़ेगा, वो जो बताएँगे अपने बारे में, आप जो नोट करेंगे उसी के हिसाब से डिज़ाइन होगा प्लान। अब वो ज्वाइन कर सकती है और हर महिला इस काम को कर सकती है और करना भी चाहिए, क्योंकि महिला का आत्मनिर्भर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पुरुष काम करे बहुत अच्छी बात है, ना करे तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन महिला का काम करना या आत्मनिर्भर होना अनिवार्य है। ये बात समझिएगा आप लोग, ये क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि आजकल जो प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है मैक्सिमम कि शादी हो गई है और एक बच्चा है और अब पति उनके साथ नहीं रहते, शादी हो गई है, बच्चे नहीं है, अब पति उनके साथ नहीं रहते, शादी हो गई, दो बच्चे हो गए, पति बाहर रहते, उनके साथ नहीं रहते, उनको खर्च नहीं देते। मतलब ये बहुत कॉमन है। ये इसलिए हो पा रहा है कि आप लोग जो, जैसे मान लीजिए कि आप अगर आत्मनिर्भर होती, आप अपना भरण पोषण कर रहे होते, आप रोज़गार कर रहे होते, आप कहीं नौकरी कर रहे होते, आप अपना खर्चा उठा रहे होते, आप महीने का पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पाँच हज़ार कमा रहे होते, तो अगर आपके पति देव नहीं आपको सपोर्ट करते हैं, नहीं वो कर पाते, नहीं देते हैं पैसे, तो भी आप ऐसे परेशान नहीं होते हैं। ना आप मायके भाग के जाते हैं, ना आप इधर उधर जाते हैं, ना इनसे उनसे कहते हैं। आप अपने काम में और मन लगाते हैं और अच्छे से करते हैं। देखिए, आत्मसम्मान का मतलब सिर्फ़ ये नहीं कि अब मैं बहुत सही हूँ, मैं बहुत अच्छी हूँ, मैं ये करती हूँ, ना। आत्मसम्मान का मतलब ये है कि अगर आपको पता चल गया कि सामने वाला नहीं है मेरे साथ मानसिक तौर पे, वो मेरे साथ नहीं है, वो अभी कहीं और इन्वॉल्व है या कोई भी वजह हो सकती है, तो मैं गिड़गिड़ा नहीं पाऊँगी कि मेरे बच्चों का खर्चा दीजिए, मैं कहाँ जाऊँगी, मैं किससे बोलूँगी, आप, आपसे शादी हुई अब आपकी ज़िम्मेदारी हूँ मैं, आप करिए। अगर आपको समझ आ गया कि वो अब मेरा खर्च नहीं उठाने वाले या मेरे बच्चों का, या वो अलग है, तो उनके कहने से पहले आप उनसे अलग हो जाइए खर्चों के मामले में। ये कब हो पाएगा? जब आपकी कुछ अर्निंग रहेगी, आप कुछ करती रहेंगी तब। अगर आप कुछ नहीं करती हैं तो फिर आपको हर चीज़ के लिए उनके ऊपर डिपेंड रहना है। फिर आप क्या करेंगी, या तो उनके पीछे रोएँगी धोएँगी, या तो अपने मायके वालों से कहेंगी रोएँगी धोएँगी, या तो उधर जाएँगी या तो इधर जाएँगी, या अगर दोनों तीनों लोगों ने साथ छोड़ दिया तो फिर पता नहीं कहाँ जाएँगी।
लेकिन अगर आप सिर्फ़ अपने जीने खाने और रहने भर का कर लेंगी, इतना आप कमा लेती हैं तो वो डिसीज़न आपका होगा। आपको गिड़गिड़ाने की ज़रूरत नहीं है, आपको हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है, आपको ज़रूरत है आत्मनिर्भर होने की। ऐसा नहीं है कि जब आग लगेगा तो कुआँ खोदा जाएगा। पहले से तैयार रहिए, इसलिए नहीं कि पतिदेव छोड़ देंगे तो मैं अपने बच्चों का पालन पोषण करने के लिए अभी से मैं नौकरी करूँ। पतिदेव छोड़े ना छोड़े, घर वाले छोड़े ना छोड़े, कोई भी आपको छोड़े या ना छोड़े, इसके लिए नहीं कि आप रोज़गार करना चाहती हैं। आप अपनी पहचान के लिए करिए। एक बात ध्यान रखिए, अगर भगवान ने हमें अकेले अकेले भेजा है तो उनको बहुत अच्छे से पता है कि ये अकेले सब कुछ कर सकती हैं। अगर ऐसा होता कि ईश्वर को ये पता होता है कि महिला कमज़ोर है, इसको बचपन में पिता का साथ चाहिए, फिर भाई का सपोर्ट चाहिए, उसके बाद पति देव का सपोर्ट चाहिए और उसके बाद जिस बच्चे को जन्म दे रही है उसका सपोर्ट चाहिए। तो ईश्वर आपको अकेले ना पैदा करते, चार लोगों के साथ करते हैं कि ये चार सपोर्ट लेके तुम जाओ यहाँ से। लेकिन ऐसा नहीं है, भगवान सबको अकेले अकेले पैदा करते हैं, क्योंकि भगवान को ये पता है कि आपके अंदर जो है, उन्होंने जो भेजा है, उसमें इतनी ताकत है, इतनी हिम्मत है, इतनी सहनशीलता है कि वो अपने रास्ते खुद बना सकती हैं। आप यहाँ आने के बाद इतने डिपेंड हो जाते हैं इधर उधर उधर। भगवान ने तो हमें इंडिपेंडेंट ही बना के भेजा और हर किसी को इंडिपेंडेंट भेजा है, खुद के ऊपर भेजा है। समझ पा रहे हैं? तो मेरी आप सभी से हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि काम इसलिए मत कीजिए कि आपको पैसे की ज़रूरत है। पैसा इसलिए मत कमाइए कि आपको ज़रूरत है, लोगों को ज़रूरत है। पैसा इसलिए कमाइए कि पैसा एक फ्यूल है। मतलब पैसा क्या है? फ्यूल है। समझिए तो ईंधन है कि आप उस ईंधन को डाल के जहाँ आपको पहुँचना है वहाँ पहुँच सकती हैं। जैसे आपको अपने बच्चे को डॉक्टर बनाना है या बच्चे को टॉप कराना है तो वो टॉप करेगा कब या वो डॉक्टर बनेगा कब? जब वो पढ़ेगा, लिखेगा, उसमें खर्च होगा, लगेगा क्या पैसा? तो पैसा क्या हुआ? पेट्रोल। ये वो पेट्रोल है जो उस बच्चे को डॉक्टर तक पहुंचाएगा। ऐसे आपके लिए भी है, मेरे लिए भी है। पैसा बहुत ज़रूरी नहीं है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन पैसा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो आपको चाहिए उसका माध्यम ये है। इसके सहारे, इस माध्यम के थ्रू ही आप वहाँ तक पहुँचेंगे। तो इसलिए आप पैसा कमाइए कि मुझे मेरी पहचान चाहिए, मैं आत्मनिर्भर होना चाहती हूँ, मैं आर्थिक रूप से फ्री होना चाहती हूँ, मैं फाइनेंशियल फ्रीडम चाहती हूँ अपनी लाइफ में कि मुझे कुछ भी खरीदना है तो मुझे वेट नहीं करना है, मुझे कुछ करना है तो मुझे वेट नहीं करना है, मैं अपने डिसीजन खुद ले सकती हूँ। ये कब हो पाएगा? जब आप आत्मनिर्भर होंगे। और आत्मनिर्भर कब होंगे? जब आप अपने डिसीजन सब ले सकते हैं, सब कुछ। और वो कब होगा? जब आपका एक पर्टिकुलर रोजगार है, आपकी अर्निंग है, आपकी इनकम है, तो आप जो चाहें वो आप कर सकती हैं।
इसलिए रोज़गार करिए, इसलिए अपनी पहचान बनाइए। जो लोग सुकन्या केयर में काम करते हैं, जैसे मैंने भी अगर थोड़ी थोड़ी देर का और बनाओ, बताऊँगी आप लोगों को कि मैंने जब सुकन्या केयर ज्वाइन किया था तो मेरी एस कोई बहुत ज़्यादा पहचान नहीं थी। जो भी था वो दिल्ली में था, मैं उधर से ही आई थी, तो यहाँ पे मेरा कुछ भी ऐसा पहचान नहीं था। फिर मैंने सुकन्या केयर ज्वाइन किया, अपना काम किया, और जब भी काम करने के लिए निकलती थी तो एक ही चीज़ दिमाग में रहती थी कि मैं महिलाओं को बच्चेदानी के कैंसर से बचाने की पूरी कोशिश करूँगी। मेरा काम है उनको जागरूक करना, मैं जाऊँगी, बताऊँगी, वो ले ना ले, मेरे पास जो है वो मैं पूरी तरीके से उनको समझाऊँगी। और मैंने यही किया है आज तक और आज भी। अगर कोई मुझसे पूछता है तो मेरे पास जो बेहतर ऑप्शन है मैं उनको ज़रूर बताती हूँ। वो सफ़र जो शुरू हुआ था चार साल पहले एज अ ब्लॉक कोऑर्डिनेटर, वो कब, कैसे, कहाँ से मुझे डायरेक्टर और नेशनल बिजनेस हेड तक ले आया, ये मुझे भी याद नहीं सही से। सिर्फ अपना काम किया है, सिर्फ अपना काम किया है, बहुत लगन से किया है, बिना ये सोचे कि रिजल्ट क्या आएगा, लोग क्या कहेंगे। मुझे अच्छा लगता था काम करना, अच्छा लगता है मिलना, लोगों से बात करना, उन महिलाओं की समस्याओं को सुनना, समझना और ये जानना कि ये परेशान है, बीमार है, इनको वाइट डिस्चार्ज है, इनको ये दिक्कत है, फिर भी ये पैड क्यों नहीं इस्तेमाल कर पा रही हैं। तो एक टाइम के बाद समझ में आया कि महिलाएँ पैड इसलिए नहीं इस्तेमाल कर पा रही हैं, चाहती तो हैं लेकिन इनके पास इनकम नहीं है। और अगर आपके स्वामी को सैनिटरी पैड पच्चीस रुपए में मिलेगा तो आपको पाँच सौ छह सौ रुपए का खरीद के नहीं देने वाले, क्योंकि उनको आपकी माहवारी से कोई बहुत ज़्यादा लगाव नहीं है, बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है। उनको पता है ये हर महीने होने वाली चीज़ है, हमेशा आता है, तो ये बहुत कॉमन सी बात है, ठीक है, तीन दिन की बात है। वो कैजुअल लेते हैं क्योंकि हम खुद कैजुअल लेते हैं, हम कैजुअल इसलिए लेते हैं कि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, क्या कर सकते हैं हम। जब आप देखिए, सबको अधिकार है सही चीज़ और अच्छी चीज़ इस्तेमाल करने का, सबको अधिकार है अपने आप को स्वस्थ रखना, सबका जिम्मेदारी है अपने आप को स्वस्थ रखना, खुश रखना और अपने अपने मन को प्रसन्न रखना, ये हम सबकी जिम्मेदारी है हमारे लिए। लेकिन ये पॉसिबल कब होती है? जब आप इस चीज़ को करते हैं, आप कुछ करते हैं, आपकी कोई पहचान होती है, तब जाके आप उसमें लग पाते हैं। तो मैं आप सभी लोगों से हाथ जोड़ के प्रार्थना करूँगी और कहूँगी कि प्लीज़ सुकन्या केयर को ज्वाइन कीजिए, आत्मनिर्भर बनिए, सम्मान के साथ जीवन जिए, आगे बढ़ें और अपने घरों से रह के करें या ऑफिस पर रह के करें, जहाँ से भी करें, लेकिन खुद के लिए कुछ ना कुछ करते रहें, अपनी पहचान बनाते रहें। धन्यवाद।